हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल US VIRTUAL CAMPUS में स्वागत है। मैं हूं उदय शंकर। बच्चों, आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं idioms के बारे में, और idioms के जिस टॉपिक को लेकर आज हम बात करने वाले हैं वो है Animals। आज हम लोग Animals से जुड़ी हुई 30 idioms को देखेंगे जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है। ये वैसी idioms है जो कि आपको एग्जाम में तो मिलेंगे ही, इसके साथ साथ आप जो भी अगर आप english में पढ़ते हैं, जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, मैगजीन्स पढ़ते हैं या कोई लिटरेचर पढ़ते हैं, तो आपको ये सारी idioms मिलने वाले हैं। यानी कि एग्जाम के अलावा इन idioms का प्रयोग हमारे daily life में भी होने होता है। आप इन idioms को आप 1 से लेकर के 30 तक आप पूरे देखें, क्योंकि idioms को काफी मेहनत से बनाया गया है। बच्चों, अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब अब तक नहीं किए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने ग्रुप में इसे जरूर शेयर करें ताकि आपके तरह दूसरे भी बेनिफिट पा सके। चलिए हम लोग इडियम की शुरुआत करते हैं। हमारा फर्स्ट इडियम है हैव अ बी, ठीक है ना, in one's bonnet. Have a bee in one's bonnet. चलिए इसका अर्थ क्या होता है, idioms का मतलब क्या होता है, पहले हम इसको समझ लेते हैं। देखिए idioms क्या होता है ना कि अब थोड़ा सा बेसिक चीजों को पहले हम लोग, अ, थोड़ा देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग वन बाय वन idioms लेके चलेंगे। तो idioms का मतलब क्या होता है ना कि ये जो फिक्स, फिक्स ये पेयर होंगे, ये वर्ड्स के फिक्स कॉम्बिनेशन होंगे। आप इसको सरल भाषा में समझिए, fix combination of words, of words, ठीक है ना, जिनका अपना एक मतलब कि एक स्वतंत्र अर्थ होता है। ये फिक्स कॉम्बिनेशन होंगे। मान लीजिए कि यहाँ बी है, यहाँ बॉनेट है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर कोई भी दूसरा मतलब वर्ड नहीं आएगा, बॉनेट के जगह पर बॉनेट ही रहेगा, बी के जगह पर बी ही रहेगा। ये फिक्स है, इसमें कोई तरह का बदलाव नहीं होने वाला है। अच्छा, इनका हम अलग-अलग अर्थ नहीं लेते हैं, इनका हम एक सामूहिक अर्थ लेते हैं। तो idioms का मतलब क्या होता है कि ये फिक्स कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स होते हैं जिनका अपना एक अलग मतलब होता है। यानी कि idioms का जब हम अर्थ निकालते हैं तो वन बाय वन वर्ड करके नहीं निकालते हैं, बल्कि इन समूचे का एक हम पर्टिकुलर अर्थ निकालते हैं, एक विशेष अर्थ निकालते हैं। तो चलिए अब ये कह रहा है क्या कि have a bee in one's bonnet, इसका मतलब क्या होता है, बी ऑब्सेस्ड विथ। ऑब्सेस्ड का मतलब क्या होता है, किसी चीज के प्रति अगर आप ऑब्सेस्ड हैं, यानी कि आप उसके बारे में लगातार सोचते रहते हैं, आप उसी में मगन रहते हैं, ठीक है ना। तो have a bee in one's bonnet का मतलब क्या हुआ, बी ऑब्सेस्ड विथ, यानी कि किसी चीज के बारे में लगातार सोचते रहना, उसमें मगन रहना।
बहुत सारे लोग आ, मतलब केवल खाने पीने के बारे में सोचते हैं, बहुत सारे लोग केवल खेल कूद के बारे में सोचते हैं, बहुत सारे लोग केवल पैसा कमाने के बारे में सोचते हैं। तो इन सभी तरह के वाक्यों में हम इस idioms का प्रयोग कर सकते हैं। Have a bee in one's bonnet का मतलब क्या होता है? किसी चीज के बारे में लगातार सोचते रहना, उसी चीज के प्रति मगन रहना। चलिए बच्चों, तो ये हमारी ये फर्स्ट इडियम क्लियर है। आते हैं सेकेंड इडियम में। कह रहा है क्या, bull in a china shop. अब देखिए, अब बुल के जगह पर यहां पर काउ नहीं होगा। Idioms के बारे में क्या बताया हूं कि ये फिक्स पेयर होंगे, ये फिक्स कॉम्बिनेशन होंगे जिसका अपना एक खास मतलब होता है। वैसे तो बुल का मतलब सांड होता है, शॉप का मतलब दुकान होता है। अब सांड, अब सांड दुकान में ये थोड़ा सा अप्रोप्रिएट नहीं लगता है, ठीक है ना, दुकान में सांड अप्रोप्रिएट नहीं लगता है, इसका एक अपना अलग मतलब होगा, <clears throat> ठीक है ना, जब idioms का अपना एक अलग अर्थ होता है। तो चलिए, bull in a china shop का मतलब क्या हुआ, ठीक है ना, एक clumsy person in an important place, एक clumsy person in an important place, इसका मतलब क्या हुआ कि महत्वपूर्ण जगह पर बेढंगा कार्य करने वाला कोई व्यक्ति, कोई ऐसा व्यक्ति चला गया है उस जगह पर जो जगह उसके लिए सुटेबल नहीं है या फिट नहीं है, आप ऐसे समझे। तो इस, इस बात को कहने के लिए हमारे पास इडियम क्या है, bull in a china shop. मान लीजिए कि कोई दुकान में चाइना शॉप में जहां चीनी मिट्टी का बर्तन रखा उसमें एक सांड घुस गया हो। अब सांड घुस गया है तो चीनी मिट्टी के बर्तन तो बचेंगे नहीं, इसका मतलब हम यहीं से निकालेंगे कि एक बेढंगा कार्य करने वाला व्यक्ति चला गया है किसी महत्वपूर्ण जगह पर। तो ये bull in a china shop का मतलब क्या होता है, महत्वपूर्ण जगह पर बेढंगा कार्य करने वाला व्यक्ति। यदि इसका english एक्सप्लेनेशन अगर हम करें तो क्या होगा, एक clumsy person in an important place. चलिए ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं नंबर थ्री में। करे क्या, take the bull by the horns. आप देखिए यहां पर बुल का मतलब सांड है, हॉर्न का मतलब सिंग है, यानी कि क्या आप सांड को सिंग से पकड़ेंगे तो इसका मतलब क्या होगा, इसका भाव क्या निकलेगा कि किसी समस्या का सामना करना। आप समस्या से भागते नहीं है बल्कि आप उसका फ्रंट से सामना करते हैं। आप जैसे कि सांड से आप भागते नहीं है, आप सांड का ना आप हॉर्न पकड़ लेते हैं, उसका सिंग पकड़ लेते हैं, आप आगे की ओर से आकर पकड़ते हैं। इसका मतलब कि सांड क्या एक समस्या है, आप समस्या का सामना करते हैं, आप उसे भागते नहीं हैं। तो take the bull by the horns का मतलब क्या होता है, to decide to face a problem या डिफिकल्टी। आपने ठान लिया है कि आपको समस्या का सामना करना है, आपको भागना नहीं है। तो बच्चों ये इडियम बहुत इंपॉर्टेंट इडियम है और ये इडियम कई बार मल्टीपल टाइम्स बारंबार ये पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। When pigs fly, बताइए पिक्स क्या उड़ते हैं? नहीं। तो पिक्स कब उड़ेंगे, क्या कोई ऐसे संभावना है? नहीं। चलिए when pigs fly, चलिए ऐसा चीज जो कभी भी नहीं होगा।
When pigs fly का मतलब यहाँ पिक्स का मतलब जानवर से नहीं है। यहाँ एक देखिए, जैसे कि मैंने अभी कहा, क्या कहा कि जो idioms होते हैं वो फिक्स होते हैं। अब यहाँ पर पिग की जगह पर हम दूसरा जानवर नहीं रख सकते हैं, ठीक है ना। हम यहाँ पर काउ, बुफेलो, लायन ये सब नहीं रख सकते। यहाँ पर जब भी रखेंगे तो पिक्स ही रखेंगे। यही इडियम होता है। इडियम क्या होता है? फिक्स्ड कॉम्बिनेशन होता है, ये वर्ड्स का फिक्स्ड कॉम्बिनेशन होता है। चलिए अब कह रहा है क्या कि when pigs fly, इसका मतलब क्या हुआ, है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि something that will never happen, something that will never happen, वो चीज जो कभी हो नहीं सकता है उसको कहते हैं when the pigs fly. अब पाकिस्तान कहता है कि हम कश्मीर को हथिया लेंगे, कश्मीर को हथिया लेंगे। ये आप तभी हथियाइएगा कश्मीर को जब सुअर उड़ेंगे। सुअर कभी उड़ेंगे? कभी नहीं उड़ेंगे। यानी कि ये चीज पाकिस्तान के लिए हमेशा एक सपना रह जाएगा कश्मीर को हथियाना, ठीक है ना। हम क्या लिखेंगे इसको, अगर हम अगर बनाना चाहते हैं तो हम कैसे लिखेंगे, माना Pakistan, Pakistan will occupy, occupy Kashmir, Pakistan will occupy Kashmir, Pakistan तभी कश्मीर ऑक्यूपाई करेगा when pigs fly, जब सुअर उड़ना शुरू कर जाए, करेंगे, जो कि इम्पॉसिबल है। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि पाकिस्तान का कश्मीर ऑक्यूपाई करना इम्पॉसिबल है। यानी कि इसका मतलब अगर तोड़ के लिखे तो पाकिस्तान, ठीक है ना, कश्मीर को कभी नहीं हथिया पाएगा। पाकिस्तान कश्मीर को कभी भी नहीं ले पाएगा, ये इसका भाव निकलेगा, ठीक है ना, इसका भाव यही है। चलिए बच्चों हम आगे बढ़ते हैं नंबर फाइव में। कंगारू कोर्ट क्या होता है? चलिए कंगारू कोर्ट वैसे कोर्ट होते हैं या अवैध तरीके के कोर्ट होते हैं, ठीक है ना। कुछ जो आप देखिएगा कि जो नक्सली बेल्ट होते हैं, नक्सली जो क्षेत्र होते हैं, उसमें लोग अपना ही कोर्ट बैठा देते हैं, अपने ही मर्जी से किसी को पनिशमेंट दे देंगे, तो ये कंगारू कोर्ट कहलाते हैं, ठीक है ना। ये कंगारू कोर्ट कहलाते हैं। कंगारू कोर्ट का मतलब क्या होता है? इलीगल कोर्ट, अनऑफिशियल कोर्ट, है ना। इसको अगर हिंदी में कहें तो गैर कानूनी अवैध न्यायालय को कहते हैं कंगारू कोर्ट। आप अक्सर सुनते हैं खाप पंचायत। ये खाप पंचायत जो है ना हरियाणा में बड़ा पॉपुलर है, ठीक है ना। ये कुछ लोगों का पंचायत होता है, इलीगल पंचायत होता है, और ये लोग मिलकर के किसी को तुरंत पनिश कर देते हैं, ठीक है ना। तो ये कंगारू कोर्ट होते हैं। कंगारू कोर्ट वैसे कोर्ट होते हैं जिसको कोई मान्यता नहीं मिला है और ये गलत तरीके से चलाए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए कंगारू कोर्ट का मतलब गैर कानूनी अवैध न्यायालय को कंगारू कोर्ट कहते हैं, अंग्रेजी में कहे तो इलीगल कोर्ट। चलिए नंबर आते हैं सिक्स में, एक कोल्ड फिश। एक कोल्ड फिश का क्या मतलब है? ठंडा मछली नहीं। क्या बताया गया कि idioms का फिक्स मीनिंग होता है, फिक्स मीनिंग होता है, अलग अलग करके अगर अर्थ निकालेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा एक ठंडा मछली। यहाँ ठंडा मछली का कोई सेंस नहीं है। एक कोल्ड फिश क्या होता है? An unfriendly and indifferent person, एक, एक व्यक्ति होगा जो कि फ्रेंडली किस्म का नहीं होगा, फ्रेंडली नेचर का नहीं होगा, अनफ्रेंडली होगा और किसी के प्रति उदासीन रहेगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या होता है, उदासीन एवं निष्ठुर व्यक्ति को कहते हैं एक कोल्ड फिश। यदि कोई एक कोल्ड फिश है यानी कि वो उदासीन है और निष्ठुर है। आपको एक सेंटेंस बनाना है कि ऐसे लोगों का हमारे समूह में कोई जगह नहीं, हमको हम कैसे लिखेंगे, ठीक है ना, a cold fish, a cold fish, ठीक है ना, हैज, है ना, has no place, no place in our group. हमको कहना है कि ऐसे व्यक्ति का हमारे समूह में, हमारे जो, अ, ग्रुप मं-, मंडली है, ऐसे लोगों का उसमें कोई जगह नहीं है। एक cold fish has no place in our group. चलिए ये यूज करके दिखाया गया है। आइएगा नंबर सेवन में करें क्या, fly off the handle. Fly off the handle का मतलब क्या होता है, ठीक है ना, to control, to lose control of emotion, है ना। आप अपना इमोशन खो देते हैं, तुरंत आप अपना इमोशन खो देते हैं, नहीं समझ में आ रहा है तो आप ऐसे समझिए टू बिकम एंग्री, क्रोधित हो जाना। फ्लाई ऑफ द हैंडल का मतलब क्या होता है, क्रोधित हो जाना, आवेश में आ जाना, ताव में आ जाना, ठीक है ना, अत्यंत क्रोधित होना, आवेश में आना को कहते हैं फ्लाई ऑफ द हैंडल। यदि कोई व्यक्ति फ्लाई ऑफ द हैंडल होता है, इसका मतलब है कि तुरंत आवेश में आ जाता है। हमको कहना है कि जब उससे लोग डिसएग्री होते हैं, है ना, कोई महिला है, जब उससे लोग, आ, एग्री नहीं होते हैं तो तुरंत क्रोधित में आ जाती है, तुरंत क्रोध करने लगती है। कैसे लिखेंगे, she often flies off the handle, off the handle when people disagree with her, when the people disagree with her. इसका मतलब क्या हुआ कि वो तुरंत आवेश में आ जाती है, क्रोध में आ जाती है जब लोग उससे असहमति जताते हैं। तो मतलब उसका मतलब है कि उसको हमेशा सहमति चाहिए, ठीक है ना। लोग जब उस असहमति, असहमति जताते हैं वो तुरंत क्रोधित हो जाती है, आवेश में आ जाती है। तो ये फ्लाई ऑफ द हैंडल बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट ये idioms है और ये बहुत बार पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ए वाइल्ड गूस चेज, ये वीवीआई, ये समझिए कि ये वीवीआई ये इडियम है एग्जाम्स के लिए। ए वाइल्ड गूस चेज का मतलब क्या हुआ, ए होपलेस सर्च, है ना, एक, एक होपलेस सर्च, एक ऐसी खोज, ऐसी तलाश जो कभी सफलता नहीं पाएगा। एक वैसा चीज आप करने जा रहे हैं जो आपको कभी मिलेगा नहीं, तो आप क्या है, एक वाइल्ड गूस चेज है। आप एक जंगली गूस को आप ढूंढ रहे हो, जंगल में कहां जाके छिपेगा आपको पता नहीं चलेगा। तो इस अर्थ यहीं से लिया गया है। ए वाइल्ड गूस चेस का मतलब क्या हुआ, ए होपलेस सर्च। तोड़ के कहेंगे तो एक ऐसी खोज, ऐसी तलाश जिसकी सफलता की कोई आशा ना हो, ठीक है ना। असंभव कार्य की चे-, जो चेष्टा होती है ना वो कहलाता है ए वाइल्ड गूस चेस, ठीक है ना। हमको कहना है दाऊद इब्राहिम को आज खोजना, दुनिया भर के इंटेलिजेंस एजेंसी के लिए क्या हो गया है, ए वाइल्ड गूस चेस। खोजते चलिए, वो कभी हाथ नहीं आएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर आप कोई काम ऐसा करते हैं जो कि हो ही नहीं सकता है, असंभव वो कार्य है, वो कार्य में सफलता आपको नहीं मिलेगी, ये गारंटेड है, तो आप क्या करने वाले हैं, ए वाइल्ड गूस चेस करने वाले हैं। चलिए नंबर नाइन में आते हैं।
करे क्या, पुट या set the cat among the pigeon. Cat को ना आप कबूतरों में छोड़ दिए हैं, अब कबूतर तो भागम भाग करने लगेंगे, इधर उधर भागने लगेंगे, कैट उनका बहुत बड़ा दुश्मन। अगर आप एक बिल्ली को कबूतरों के पिंजरों में छोड़ देते हैं, कबूतरों में भगदड़ मच जाएगा। तो टू कॉज ट्रबल, समस्या पैदा करना। अब इसी से अर्थ निकलेगा टू कॉज ट्रबल, समस्या पैदा करना। अब ये भाई क्या पिजन्स के लिए तो समस्या है, तो पुट या सेट दोनों में से हम किसी वर्ब का इस्तेमाल कर सकते हैं। वाक्य बनाने के लिए दोनों में से हम किसी वर्ब का इस्तेमाल कर सकते हैं। Set the cat among the pigeons, इसका मतलब क्या होता है? टू कॉज ट्रबल, है ना, समस्या पैदा करना। चलिए आगे बढ़ते हैं नंबर टेन में। कैट कॉल्स क्या होता है? कैट कॉल्स क्या होता है? ए शाउट ऑफ एंगर और डिसअप्रूवल। आप नाराजगी में, आप गुस्से में जो आवाज जो देते हैं, गुस्से भरी आवाज, नाराजगी भरी आवाज को कहते हैं कैट कॉल्स। आते हैं बच्चों इलेवन की तरफ। रेन कैट एंड डॉग्स, ये बहुत ही पॉपुलर, ये आपका इडियम है, बहुत ही पॉपुलर है, अक्सर ये, अ, मतलब आपको देखने को मिलेगा, पढ़ने को मिलेगा। रेन कैट एंड डॉग्स का मतलब क्या होता है? रेन हेविली, काफी बारिश होना, मूसलाधार बारिश होना। हमको कहना है कि कल रात मूसलाधार बारिश हुई, हम कैसे लिखेंगे? इट रेन्ड, आसान है, बहुत आसान है। It rained cats and dogs, cats and dogs yesterday, कल मूसलाधार बारिश हुई। हमको ऐसे कहना है कि कल मूसलाधार बारिश हुई, तो हमारा वाक्य ऐसे बनेगा, it rained cats and dog yesterday. चलिए आते हैं नंबर ट्वेल्व में। कह रहा है क्या, कीप द वोल्फ, वोल्फ मतलब भेड़िया, फ्रॉम द डोर, आप डोर से भेड़िया को दूर रखते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि आप गरीबी को दूर रखते हैं, परेशानी को दूर रखते हैं और इतना कमा लेते हैं कि आप मतलब खा सकते हैं। तो इसको तोड़ के कहा जाए, इसका अगर अर्थ कहा जाए तो इसका अर्थ क्या निकलेगा? टू अवॉइड, अवॉइड मतलब बचना, और स्टारवेशन का मतलब होता है भूखमरी, ठीक है ना। इसका अर्थ क्या होगा कि गरीबी दूर रखना, खाने पीने भर पर्याप्त पैसा होना, ये होता है keep the wolf from the door. यदि keep the wolf from the door करते हैं तो आप भूखमरी को, गरीबी को अपने से दूर रखते हैं। जो भेड़िया है ना, ये गरीबी का प्रतीक है, ये भूखमरी का प्रतीक है। चलिए बच्चों, तो हम लोग नंबर थर्टीन की ओर मूव करते हैं। कह रहे क्या, let the cat out of the bag. <clears throat> कोई बैग, कोई थैला है, आप वहां से बिल्ली निकाल देते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब होता है कि गलती से कोई राज की बात कह देते हैं। बिल्ली निकालने का तात्पर्य बिल्ली से नहीं है, बिल्ली निकालने का तात्पर्य कोई राज की बात से है। आप गलती से, है ना, बाय मिस्टेक आप कोई राज की बात कह देते हैं, तो यही होता है let the cat out of the bag. अंग्रेजी में कैसे कहेंगे? To tell a secret by mistake. आप किसी रहस्य को कह देते हैं बाय मिस्टेक, गलती से, तो आप क्या करते हैं? Let the cat out of the bag करते हैं। आइएगा नंबर चौदह में, करे क्या, lead a cat and dog life. आप एक कुत्ता और बिल्ली की जिंदगी जीते हैं। ये कुत्ता और बिल्ली अक्सर लड़ते रहते हैं, ये कुत्ता और बिल्ली को ये झगड़ा करने के ये प्रतीक है। तो इसका मतलब है कि lead a life of quarrelling, आप है ना, आप क्या है, कलापूर्ण जीवन जीते हैं, इसी को कहते हैं lead a cat and dog life. जैसे कि हम लिख सकते हैं, देखिए तो अगर लिख सकते हैं the couple, the couple in that house, the couple in that house, ठीक है ना, lead a cat and cat and dog life. इसका हिंदी क्या हुआ कि उस घर में जो दंपत्ति हैं, ठीक है ना, वो कौन सा जिंदगी जीते हैं, हमेशा लड़ाई वाली जिंदगी जीते हैं, कलहपूर्ण जिंदगी जीते हैं। चलिए बच्चों हम लोग आते हैं नंबर पंद्रह की ओर। कर क्या, टू क्राई वुल्फ, है ना, हम लोग अपने भाषा में क्या कहते हैं, भेड़िया या भेड़िया या। ये भेड़िया या क्या है, आप कोई झूठा आवाज फैलाते, झूठा अफवाह फैलाते हैं, ठीक है ना, तो झूठी खबरें बताते हैं, तो इसको कहते हैं to cry wolf. To cry wolf का साइनो क्या होगा, to give a false alarm, to give a false alarm, जिसको आप हिंदी में कह सकते हैं झूठे खतरे का शोर मचाना, ठीक है ना, झूठे खतरे का शोर मचाना, ये होता है टू क्राई वुल्फ होता है। बच्चों ये इडियम जो है वो एसएससी एग्जाम्स में बहुत और बहुत बार पूछा गया है। चलिए आते हैं नंबर सोलह में, लेम डक क्या होता है। कोई कंपनी, कोई संस्था यदि लेम डक है, इसका मतलब है कि वह संस्था हमेशा घाटा में रहने वाला है और उस संस्था को टिकने के लिए ना मदद की जरूरत है, ऐसे वो संस्था नहीं टिकेगा। कोई संस्था, कोई कंपनी, आप अगर वो लेमडक है, इसका मतलब है कि लेम का मतलब लंगड़ा, लंगड़ा बना, डक जो है ना बत्तख लंगड़ा है, इसका मतलब है कि उसको हेल्प की जरूरत है। चलिए, that can not survive without help, जो बिना मदद का नहीं जिंदा रह सके वो कहलाता है लेमडक। तोड़कर कहेंगे तो कैसे लिखेंगे, जो मदद के बिना ना टिक सके, घाटा में रहने वाला। कोई घाटा में रहने वाली कंपनी को क्या कहेंगे, लेमडक कंपनी। कोई घाटा में रहने वाली कंपनी को क्या कहेंगे, अक्सर ये घाटा में रहती है और सरकार इसको सब्सिडी देकर के इसको जिंदा रखता है। चलिए बच्चों हम लोग चलते हैं नंबर सेवनटीन की ओर। लीड डॉग्स लाइफ, वो कैट एंड डॉग लाइफ था। देखिए ये जो था ना वो कैट एंड डॉग लाइफ था, अब केवल डॉग्स लाइफ है, अब केवल डॉग्स लाइफ है। तो लीड डॉग्स लाइफ का मतलब क्या होता है, दुखी या उदास रहना, ठीक है ना। अगर एक डॉग का जिंदगी जीते हैं, डॉग हमेशा दुखी और उदास रहते हैं, ऐसा माना जाता है। तो बी अनहैप्पी या बी मिजरेबल, मिजरेबल का मतलब कष्ट से भरा हुआ, ठीक है। तो दुखी या उदास रहने को कहते हैं लीड ए डॉग्स लाइफ। चलिए नंबर अठारह में आते हैं, डंकीज ईयर। डंकीज ईयर का मतलब क्या होता है, डंकी तो वैसे खच्चर होते हैं, गधे होते हैं, तो गधा का साल मत समझिए। डंकीज ईयर एक इडियम है और इडियम का एक अपना अलग अर्थ होता है, इडियम का अपना एक अलग अर्थ होता है। तो वेरी लॉन्ग टाइम को कहते हैं डंकी ईयर, काफी लंबा समय, ठीक है। चलिए हमको कहना है कि पुल को बनाने में ना काफी समय लग गया। हमको कहना है कि पुल को बनाने में काफी समय लग गया, हम कैसे लिखेंगे, है ना, it took, it took donkey's year, it took donkey's year to complete, To complete the bridge, इसका हिंदी क्या है कि पुल को पूरा करने में, है ना, पुल जो ब्रिज जो पुल था उसको कंप्लीट करने में ना काफी समय लग गया। तो बच्चों डंकी ईयर का मतलब क्या होता है? काफी लंबा समय। चलिए आते हैं नंबर 19 में, कह रहे कि count one's chicken. Count one's chicken का मतलब क्या है? आप अपने मुर्गी को गिन रहे हैं, चिकन को गिन रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि आप बहुत अस्वस्थ हैं। और इसको और थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, before they hatched, before they hatched, देखिए दे आर हैच्ड, ये पूरा हम ऐसे भी कह सकते हैं, या केवल idioms केवल इतना भी आता है, या हम इसको बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है ना। चलिए तो केवल अगर इतना का अर्थ देखते हैं, अगर आप इसको नहीं भी देखेंगे तो काम चलेगा, इसको देखने की जरूरत नहीं है, देख भी सकते छोड़ भी सकते हैं। चलिए टू बी वेरी ना, to be over optimistic, to be over confident, इसका मतलब होता है कि ज्यादा आश्वस्त होना। आप किसी चीज को लेकर के अगर काउंट वंस चिकन करते हैं तो इसका मतलब है कि आप ज्यादा आश्वस्त हैं, है ना। चलिए नंबर आते ट्वेंटी में, कह रहे कि cock and bull story, cock मतलब मुर्गा, बुल मतलब सांड, तो सांड और सांड और कॉक मुर्गा का कहानी कैसा होगा? कोई काल्पनिक कहानी होगा, मनगढ़ंत कहानी होगा, कोई रियल कहानी थोड़े है, ठीक है। चलिए ये फॉल्स स्टोरी को कहते हैं कॉक एंड बुल स्टोरी। यदि कोई बात, यदि कॉक एंड बुल स्टोरी है तो वो गलत बात है, वो फॉल्स बात है, ठीक है। चलिए एक मनगढ़ंत कहानी, चलिए क्या करा है, इसका प्रयोग किसी चीज का बहाना करने में किया जाता है। जब आप किसी चीज का बहाना करते हैं तो आप इसका प्रयोग करते हैं कॉक एंड बुल स्टोरी का। आइएगा 21 में, करे क्या, डॉग इट्स डॉग सिचुएशन, एक सिचुएशन है जिसमें कुत्ता कुत्ते को खाता है। जब कुत्ता कुत्ते को खाने लगे तो समझिए कि बहुत ही कॉम्पिटिटिव सिचुएशन है, बहुत ही टफ सिचुएशन है, ठीक है। तो डॉग इट्स डॉग का मतलब क्या हुआ, किसी सिचुएशन के लिए आता है, या सिचुएशन को ब्रैकेट में क्यों लिखा गया है, क्योंकि सिचुएशन के लिए यह प्रयोग होता है। मूल आपका इडियम है डॉग इट्स डॉग बस, लेकिन ये किसी सिचुएशन के लिए इस्तेमाल होता है। इसका मतलब होता है वेरी कॉम्पिटिटिव, बहुत ही प्रतिस्पर्धा से भरा हुआ, ठीक है ना, अत्यंत प्रतिस्पर्धा वाली परिस्थिति को कहते हैं डॉग इट्स डॉग सिचुएशन। चलिए तो डॉग इट्स डॉग का मतलब अगर छोटा में कहा जाए तो वेरी कॉम्पिटिटिव, वेरी कॉम्पिटिटिव, बहुत प्रतिस्पर्धात्मक, है ना। इसके लिए अगर एक छोटा सा अगर हिंदी लिखा, लिखा जाए तो प्रतिस्पर्धात्मक को हम कहते हैं, है ना, डॉग इट्स डॉग सिचुएशन। आइएगा 22 में, a dog in the manger, a dog in the manger का क्या मतलब है? A person who prevents other from enjoying. A dog in the manger का क्या मतलब है भाई? A person who prevents, prevents मतलब रोकना, अदर्स फ्रॉम एंजॉइंग, आनंद में खलल डालने वाले व्यक्ति को कहते हैं a dog in the manger. यदि कोई व्यक्ति a dog in the manger है, यानी कि वो आपके आनंद में, आपके मजा में वो खलल डालने वाला व्यक्ति है। चलिए, ए पर्सन हु प्रिवेंट्स, जो रोकता है, अदर्स फ्रॉम एंजॉइंग, एक वैसा व्यक्ति जो किसी को मजा लेने से रोके, वो कहलाता है a dog in the manger.
आइएगा 23 में, अरे क्या गो टू द डॉग्स, हमारा अगला और इंपॉर्टेंट इडियम है go to the dogs. Go to the dogs का मतलब क्या होता है, है ना, बेहद खराब स्थिति में चले जाना। यदि कोई चीज, यदि गो टू द डॉग्स अगर चला गया है तो इसका मतलब है कि वह बेहद ही खराब स्थिति में चला गया है। अंग्रेजी इसको कैसे तोड़ के लिखे, है ना, get into a very bad state, get into a very bad state, बहुत बुरी अवस्था में चले जाना, <coughs> ये कहलाता है गो टू द डॉग्स। आइएगा 24 में आते हैं, सीटिंग डक क्या होता है। सीटिंग डक क्या होता है, ए वल्नरेबल पर्सन और थिंग। वल्नरेबल का मतलब काफी कमजोर, काफी नाजुक, जिस पर हमला आसानी से किया जा सके वो वल्नरेबल होता है। यदि कोई चीज वल्नरेबल है, वल्नरेबल बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है एग्जाम्स के लिए। यदि कोई चीज वल्नरेबल है यानी कि उस पर आसानी से अटैक किया जा सकता है, ठीक है। चलिए, तो सिटिंग डक का मतलब क्या है, ए वल्नरेबल पर्सन हो सकता है या वल्नरेबल थिंग हो सकता है, ठीक है ना। व्यक्ति या चीज, या चीज जिस पर हमला करना आसान हो वो कहलाता है सिटिंग डक। चलिए आते हैं 25 में, करे क्या फिश इन मडी और ट्रबल्ड वाटर्स। मडी या ट्रबल्ड दोनों में से आप कोई भी यूज कर सकते हैं, आपकी अपनी चॉइस, अपनी मर्जी। तो इसका मतलब क्या होता है, try to gain advantage in dangerous situation, try to gain advantage in dangerous situation. Hindi क्या निकलेगा, खतरनाक परिस्थिति में लाभ उठाने की कोशिश करना। यदि कोई व्यक्ति खतरनाक स्थिति में लाभ उठा रहा है तो इसका मतलब है कि वो फिश इन मडी वाटर्स कर रहा है या ट्रबल्ड वाटर्स कर रहा है, ठीक है। चलिए नंबर आते हैं 26 में, करें कि cock someone's goose, cook sorry cook someone's goose. तो चलिए इसका मतलब क्या होता है, स्पॉइल समवन्स प्लान, है ना। अगर आप किसी का गूज को कुक करते हैं इसका मतलब भोजन बनाने से नहीं है, इसका मतलब है कि योजना बिगाड़ने से। ये इडियम है, इडियम का अपना एक स्वतंत्र अर्थ होता है, ये वन बाय वन करके अर्थ नहीं लिया जाता है, जबकि इनका एक कंबाइंड अर्थ निकलता है, इनका एक स्वतंत्र अर्थ निकलता है। तो चलिए कुक समवन्स गूज का मतलब क्या हुआ, स्पॉइल समवन्स प्लान, किसी का योजना बिगाड़ने को कहते हैं कुक समवन्स गूज। आइएगा 27 में, कह रहे क्या, बैक द रॉन्ग हॉर्स। कोई रॉन्ग हॉर्स को अगर बैक, बैक मतलब होता है समर्थन करना, सपोर्ट करना, ठीक है ना। बैक का मतलब यहां और कोई दूसरा नहीं है। बैक द रॉन्ग हॉर्स का मतलब क्या होता है, support the wrong person. Wrong horse का मतलब रॉन्ग पर्सन से है, है ना, किसी गलत आदमी का साथ देना कहलाता है बैक द रॉन्ग हॉर्स, है ना। गलत व्यक्ति को समर्थन देना, साथ देने को कहते हैं बैक द रॉन्ग हॉर्स। चलिए 28 में आइएगा, है ना, wait till cows come home, है ना, wait till cows come home, इसका मतलब क्या हुआ, wait for a long time, लंबे समय तक इंतजार करने को कहते हैं wait till cows come home.
आइएगा 29 में आते हैं, करे क्या, have butterflies in one's stomach, है ना, आपके पेट में तितली आ गया है, तो पेट में तितली का मतलब क्या होता है ना, हताशा महसूस करना, ठीक है ना। पेट में अगर तितली जैसा कोई बात गुदगुदी होने लगे, इसका मतलब होता है हताशा महसूस करना, ठीक है ना। Have butterflies in one stomach का मतलब क्या होता है, feel very nervous, feel very nervous, हताशा महसूस करना। आइएगा 30 में, हैव ए व्हेल, व्हेल मछली वाला व्हेल है, है ना, have a whale of time, इसका मतलब क्या होता है, enjoy oneself very much, काफी आनंद लेना, काफी आनंद उठाना, है ना। Have a whale of time, whale of time का मतलब क्या हुआ, काफी मजा लेना, एक अच्छा समय गुजारना, ये होता है have a whale of time. तो बच्चों आज के आ, वीडियो सेशन में हमारी इतनी सी बात हुई। हम लोगों ने टॉप 30 एनिमल से जुड़े हुए idioms को देखा, लेकिन आगे आने वाले दिनों में आपको और भी एक्साइटिंग वीडियोस देखने को मिलेंगे अलग-अलग टॉपिक के ऊपर, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए अति महत्वपूर्ण साबित होंगे। बच्चों आप इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जरूर सब्सक्राइब कर लें, आप वीडियो को लाइक करें, अपने विचार को आप कमेंट बॉक्स में जरूर दें, ताकि हमें और भी एक बेहतर वीडियो बनाने में मदद मिलेगा। आज की बात बस इतना ही। Thank you very much.